नमस्कार दोस्तों, वापस से स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं mahila samman saving certificate, यानी कि महिला सम्मान बचत पत्र जिसको हिंदी में बोला जाता है, उसके बारे में। जैसा कि आपको पता है दोस्तों कि यह स्कीम जो है 2023 के बजट में लाया गया था और 2023 जो है अब ख़त्म होने वाला है, यह साल अब समाप्त होने वाला है। तो उस हिसाब से दोस्तों इस स्कीम का जो है अब एक साल पूरा होने वाला है। तो इस एक साल के बाद दोस्तों अब हम जानेंगे दोस्तों कि 2024 में इस स्कीम में क्या-क्या परिवर्तन होने वाले हैं, आपके लिए यह स्कीम अब कितना यूजफुल होने वाला है। चूँकि यह स्कीम दोस्तों महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए लाया गया था, महिलाओं के लिए स्पेशल लाया गया था, तो 2024 में इसमें क्या-क्या बदलाव किए जाने हैं। 2024 में जो नए नियम लागू होने जा रहे हैं दोस्तों, उसको तो हम इस वीडियो में जानेंगे ही। उसके अलावा हम इस वीडियो में mahila samman saving certificate को विस्तार से समझेंगे। नए नियम के अलावा दोस्तों हम इसमें जानेंगे कि कौन-कौन लोग इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं, पोस्ट ऑफिस के अलावा और कौन-कौन से बैंक में आप इस स्कीम में इन्वेस्ट कर सकते हैं। अगर आप इस स्कीम में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता पड़ेगी, कौन-कौन से कागज़ आपको लेके जाने हैं बैंक या पोस्ट ऑफिस में। 2024 में दोस्तों इसका डिपॉजिट लिमिट क्या रहने वाला है, क्या यह बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा। 2024 में इसका ब्याज दर क्या रहने वाला है, इसमें कोई परिवर्तन की संभावना है या नहीं। साथ में दोस्तों हम यह भी जानेंगे कि इसका नया जो प्रीमेच्योर क्लोजर रूल आया है वो क्या है, और अगर आप बिना क्लोज किए खाते से कुछ पैसा निकालना चाहते हैं बिना प्रीमेच्योर क्लोज किए, तो उसके नियम क्या कहते हैं। इसके अलावा दोस्तों हम आपको यह भी बताएंगे कि अगर आप इसमें कितना भी रुपया इन्वेस्ट करते हैं तो उस पर आपको कितना ब्याज मिलने वाला है। और आखिर में हम जानेंगे दोस्तों कि इसमें टीडीएस डिडक्शन का रूल क्या है, क्या यह स्कीम टैक्स फ्री है, क्या इस पर कोई आपको टैक्स देना पड़ेगा। तो इन सारी बातों को दोस्तों हम लोग विस्तार से इस वीडियो में जानेंगे। तो वीडियो काफ़ी अच्छा होने वाला है दोस्तों, तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। और अगर आपको यह वीडियो पसंद आएगा तो आप अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कीजिएगा। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। आइए दोस्तों सबसे पहले जानते हैं कि कौन-कौन लोग इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो जैसा कि दोस्तों आपको नाम से ही पता है, यह महिला सम्मान बचत पत्र योजना है। तो कोई भी महिला जो है वो अपने नाम से इस स्कीम में इन्वेस्ट कर सकती है। कोई भी गार्जियन जो है अपने बच्चे के minor girl, minor girl child जो होता है उसके बिहाफ में इस स्कीम में इन्वेस्ट कर सकता है गार्जियन। इस स्कीम में दोस्तों आप ज्वाइंट अकाउंट नहीं खोल सकते हैं, यानी कि महिलाओं के नाम से जो भी अकाउंट खुलेगा वो सिंगल अकाउंट खुलेगा, वो किसी के साथ ज्वाइंट नहीं किया जा सकता है, इसको किसी के साथ ज्वाइंट नहीं किया जा सकता है। अब आपको बताते हैं दोस्तों कि पोस्ट ऑफिस के अलावे आप कहां-कहां इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। पोस्ट ऑफिस के अलावे दोस्तों आप एसबीआई में कर सकते हैं, पीएनबी बैंक में, bank of Baroda, Canara bank, union bank, bank of India, Central Bank of India, Indian Overseas Bank, UCO Bank, Bank of Maharashtra, Punjab and Sind Bank, Indian Bank. तो ये सभी बैंक दोस्तों नेशनलाइज बैंक हो गए हैं। नेशनलाइज बैंक के अलावा दोस्तों आप चार प्राइवेट बैंक में इन्वेस्ट कर सकते हैं, ICICI bank, HDFC bank, Axis bank और आईडीबीआई बैंक। ये बारह नेशनलाइज बैंक और चार प्राइवेट बैंक में भी आप इस स्कीम में इन्वेस्ट कर सकते हैं। अब बताते हैं दोस्तों कि आप खाता जब खुलवाने जाएंगे, जब इस स्कीम में इन्वेस्ट करने जाएंगे तो कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की आपको आवश्यकता पड़ेगी। तो आपको दोस्तों पैन कार्ड की कॉपी लेके जाना है, फिर एक आधार कार्ड की कॉपी लेके जाना है और दो रिसेंट साइज जो है वो कलर फोटोग्राफ आपको लेके जाना है इसमें इन्वेस्ट करने के लिए। और इसमें जितना भी अमाउंट इन्वेस्ट करेंगे दोस्तों, अगर आपका वहाँ पहले से अकाउंट है तो उस अकाउंट से डेबिट कर लिया जाएगा, या तो आपको चेक लेकर जाना है उसमें इन्वेस्ट करने के लिए। डिपॉजिट लिमिट की बात करें दोस्तों तो फिलहाल इसके डिपॉजिट लिमिट में कोई भी परिवर्तन नहीं किया गया है। इसमें जो मिनिमम जमा करने की लिमिट है वो एक हज़ार रुपये है और मैक्सिमम डिपॉजिट करने की लिमिट वो भी फिलहाल दो लाख रुपये है। हालांकि 2024 में चुनावी साल है दोस्तों, तो 2024 में हो सकता है इसमें मैक्सिमम डिपॉजिट लिमिट में कुछ परिवर्तन होने की संभावना है और यह पाँच लाख रुपये तक हो सकती है। अकाउंट दोस्तों सौ के मल्टीपल में ही खोला जा सकता है और एक इंडिविजुअल जो है कितना भी अकाउंट खोल सकते हैं मैक्सिमम दो लाख तक में अभी फ़िलहाल। लेकिन एक अकाउंट खोलने के बाद दोस्तों आपको यह ध्यान रखना है कि दूसरा जो अकाउंट आप खोलेंगे इसमें, उसमें कम से कम तीन महीने का गैप ज़रूर होना चाहिए। यानी कि अगर आप अभी अकाउंट खोले हैं तो आप इस नेक्स्ट जो है इस mahila samman saving certificate अपने नाम से वो तीन महीने बाद ही खोल सकते हैं। आप अपनी बच्ची के नाम से ज़रूर खोल सकते हैं, लेकिन अपने नाम से अकाउंट खोलने के तीन महीने बाद ही दूसरा अकाउंट खोल सकते हैं। फिर बात करें दोस्तों इसके ब्याज दर की, तो इसका जो वर्तमान में ब्याज दर है वो सात दशमलव पाँच प्रतिशत है। इस ब्याज में दोस्तों आपको कम Quarterly कंपाउंड इंटरेस्ट मिलता है, लेकिन ये सारा पैसा जो है आपको एक ही समय दो साल पूरे होने पे ही आपको क्लोजर के टाइम ही इंटरेस्ट दिया जाता है, बीच में आप इंटरेस्ट को विड्रॉ नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए आप Quarterly कंपाउंड इंटरेस्ट हो रहा है तो उस हिसाब से एक्यूमुलेटेड इंटरेस्ट रेट को देखेंगे तो वो आठ परसेंट हो जाता है। जैसा कि आपको पता है दोस्तों कि इसका मैच्योरिटी पीरियड दो सालों का होता है। फिलहाल ये 2025 तक स्कीम लागू है, तो दो सालों का स्कीम है। अगर अभी भी आप खोलेंगे तो ये दो सालों तक ही स्कीम वैलिड रहेगा। तो दो सालों में यहाँ पे दोस्तों आपको आठ परसेंट दे रहा है, जो कि अच्छा खासा रिटर्न ये कहा जा सकता है। आइए दोस्तों अब इसके हम प्रीमेच्योर क्लोजर और विड्रॉल रूल जो कि नए नियम है इसको जानते हैं कि प्रीमेच्योर क्लोजर करने का और समय से पहले पैसे निकालने के नए नियम क्या कहते हैं।
पहले पार्शियल विड्रॉल रूल को समझेंगे दोस्तों कि अगर आप अकाउंट क्लोज भी नहीं करना चाहते हैं प्रीमेच्योर और बंद भी नहीं करना चाहते हैं और उससे पैसे अभी आपको निकालने हैं तो कैसे निकाल सकते हैं। दोस्तों नया नियम कहता है कि अकाउंट होल्डर जो है मैक्सिमम 40 परसेंट तक जितना भी इन्वेस्ट है उसका 40 परसेंट तक पैसे निकाल सकता है अगर आपका खाता खोले हुए एक साल पूरा हो गया है तो। यानी कि खाता खोलने के एक साल के बाद अगर आपको बीच में कभी पैसे की ज़रूरत पड़ती है तो बिना खाता बंद किए आप 40 परसेंट तक उससे पैसे विड्रॉ कर सकते हैं। उसके लिए आपको क्या है, बैंक या पोस्ट ऑफिस में एक एप्लीकेशन देना होगा और जो भी फॉर्म रहेगा उसको फिलअप करना होगा, तो आप 40 परसेंट तक पैसे निकाल सकते हैं। जैसे कि अगर आप उसमें एक लाख रुपया इन्वेस्ट किए हैं तो आप उसमें चालीस हज़ार तक पैसे विड्रॉ कर सकते हैं एक साल के बाद। लेकिन ये तो नया विड्रॉल रूल है दोस्तों। आइए दोस्तों अब इसके प्रीमेच्योर क्लोजर रूल को जान लेते हैं। प्रीमेच्योर क्लोजर रूल क्या कहता है दोस्तों कि अकाउंट कोई भी जो है आप इसमें खोलते हैं वो कम से कम छः महीने तक लॉक रहता है। छः महीने के बाद दोस्तों आप इसको प्रीमेच्योर कर सकते हैं। खाता खोलने के बाद अगर आप छः महीना पूरा हो गया है तो उसके बाद आप खाते को प्रीमेच्योरली क्लोज कर सकते हैं। लेकिन जब आप इसमें क्लोज करेंगे दोस्तों प्रीमेच्योरली तो आपको जितना भी इंटरेस्ट मिले मिल रहा है अभी, मतलब जिस इंटरेस्ट पे आप खुलवाए थे, जैसे अभी सात दशमलव पाँच प्रतिशत है तो उससे दो प्रतिशत कम आपको इंटरेस्ट मिलेगा। यानी कि आप जब क्लोज करवाएंगे तो पाँच दशमलव पाँच प्रतिशत ही आपको ब्याज दिया जाएगा, बाकी दो प्रतिशत ब्याज आपसे काट लिया जाएगा। आइए दोस्तों अब इसके मैच्योरिटी वैल्यू को जान लेते हैं कि अगर आप एक लाख रुपया इसमें इन्वेस्ट करते हैं तो आपको इसमें कितना ब्याज मिलेगा। देखिए यहाँ पे आप अगर एक लाख रुपये इस स्कीम में इन्वेस्ट करते हैं महिला सम्मान में तो दो सालों में दोस्तों आपको कुल सोलह हज़ार इक्कीस रुपया ब्याज मिलेगा। आठ हज़ार के हिसाब से सोलह हज़ार इक्कीस रुपया हुआ दो सालों में, तो कुल दो सालों के बाद आपको एक लाख रुपया इन्वेस्ट करने पे एक लाख सोलह हज़ार इक्कीस रुपया ब्याज मिलता है। अगर दोस्तों आप इस स्कीम में दो लाख रुपये इन्वेस्ट करते हैं, जो कि मैक्सिमम डिपॉजिट लिमिट फिलहाल है, तो दो लाख रुपया इन्वेस्ट अगर आप किए हैं इस स्कीम में तो दो सालों में दोस्तों कुल आपको बत्तीस हज़ार चौवालीस रुपया ब्याज मिलेगा। पहले साल में सोलह हज़ार बाईस रुपया, फिर अगले साल में सोलह हज़ार बाईस रुपया। हालांकि ब्याज दोस्तों आपको पूरा मैच्योरिटी के टाइम ही पूरा पूरा पैसा मिलेगा, ब्याज आप बीच में नहीं निकाल सकते हैं। तो कुल मिलाकर जो मैच्योरिटी के समय आपको पैसा मिलेगा दोस्तों वो दो लाख बत्तीस हज़ार चौवालीस रुपया मिलेगा आपको दो सालों में। तो इस तरह से दोस्तों हम लगभग लगभग चीज़ समझ गए हैं महिला सम्मान बचत पत्र योजना के बारे में। आइए दोस्तों अब जानते हैं कि इसके टीडीएस और टैक्स सेविंग रूल इसके क्या कहते हैं, क्या इसमें आपको टैक्स देना पड़ेगा, क्या इसके ब्याज पे कोई टैक्स लगेगा या नहीं लगेगा।
तो इसका नियम कहता है दोस्तों कि जो भी इसमें टीडीएस कटता है अगर पोस्ट ऑफिस या बैंक में, वो इस स्कीम में अप्लाई नहीं होता है। इसका जो भी इंटरेस्ट आपको मिलेगा इस स्कीम में, उस पर आपको कोई भी टैक्स देना नहीं पड़ेगा, यानी कि जितना भी ब्याज मिलेगा वो टैक्स फ्री है। लेकिन लेकिन इसमें दोस्तों आपको एक क्लॉज दिया है कि अगर जो भी इंटरेस्ट आपको इसमें होता है, जो भी इंटरेस्ट मिलता है, वो आपके टोटल इनकम में जोड़ा जरूर जाएगा टैक्स कैलकुलेशन के लिए। लेकिन पोस्ट ऑफिस या डाकघर में इस पर आपको कोई टीडीएस तो नहीं लगेगा, लेकिन अगर आप इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करते हैं तो आपका जितना भी ब्याज मिलेगा वो आपकी आय में जोड़ा जाएगा और इसके ऊपर आपको इनकम टैक्स के अकॉर्डिंग अगर आप टैक्स भरते हैं तो वहाँ पे आपको टैक्स देना पड़ेगा। इसमें दोस्तों इन्वेस्ट करने पे आपको कोई भी टैक्स सेविंग बेनिफिट नहीं मिलता है, जैसे कि बाकी स्कीम में मिलता है टीसी के तहत, लेकिन इसमें आपको कोई भी टैक्स सेविंग बेनिफिट नहीं मिलेगा। तो ये थी दोस्तों महिला सम्मान बचत पत्र यानी कि mssc के बारे में पूरी जानकारी। आशा करते हैं दोस्तों आपको जानकारी समझ में आई होगी। अगर जानकारी आपको समझ में आई है तो इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, और अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। Thank you for watching. मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।